बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम बहुत ही मज़ेदार किस्म का steam roast रेडी करने जा रहे हैं। इतना मज़ेदार बनेगा कि जब खाना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह खाते ही रह जाएंगे, लगेगा ही नहीं कि आपने इनको घर में रेडी किया है। इतना टेस्टफुल, बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आएगा। लुक भी आप देख रहे हैं इसकी कितनी कमाल की बनी है। इसके अंदर ब्लड बिल्कुल भी नहीं होगा। जब हम इसको खोलेंगे, अंदर से देखेंगे, ना ही इसके अंदर ऑयल यूज़ होगा, ना ही घी यूज़ करेंगे, ना ही इसको फ्राई करेंगे, लेकिन इसके बावजूद इतना मसालेदार, इतना मज़ेदार, बिल्कुल रेस्टोरेंट के जायके जैसा हमने steam roast कैसे रेडी किया, इंशाल्लाह सारे ही ट्रिक्स एंड टिप्स आपसे शेयर होंगे। तो व्यूवर्स, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए बस जल्दी से देख लेते हैं कि हमने ये मज़ेदार सा steam roast कैसे रेडी किया। इसके लिए हमें एक पीस ले लेना होगा और सबसे ज़रूरी काम जो हमने करना है, इसको अच्छे तरीके से धो लेना है। नमक लगा के रख देंगे। नमक के साथ धोने के बाद इसको पंद्रह मिनट के लिए हमने सिरका वाले पानी में डिप करके रखना है और इसके बाद इसको दोबारा से वॉश कर लेना है। इससे क्या होगा कि जितना भी ब्लड इसके अंदर है वो सारा निकल जाएगा और चिकन बिल्कुल साफ़ और शफाफ हो जाएगा। तो ये तो धोने का पहला स्टेप था जो हम पहले ही कर चुके हैं। अब हमने दूसरा स्टेप करना है। दूसरे स्टेप में हमने क्या करना है कि इसके गहरे गहरे से कट लगा देने हैं। बिल्कुल इसी तरह कट लगाने हैं जिस तरह आप देख रहे हैं। गहरे कट लगाने का फ़ायदा ये होगा कि जब हम मसाला इसके अंदर भरेंगे ना तो मसाले का जायका बिल्कुल अंदर तक जाएगा, अंदर से बोटी बिल्कुल भी फीकी फीकी सी नहीं लगेगी। तो चलिए व्यूवर्स, हमने कट भी लगा लिया, इसको रख देते हैं एक साइड पे और मज़ेदार से मसाले की तैयारी करते हैं। हाफ़ टी स्पून मैंने ले लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट और हाफ़ टी स्पून ही सुर्ख मिर्च पाउडर ले लेंगे। जितने पीसेस आपके पास ज़्यादा हैं उस लिहाज से आप इन मसालों की क्वांटिटी ज़्यादा कर लीजिएगा। मैंने एक पीस के लिहाज से आपको सारे मसाले बताए हैं जो बिल्कुल परफेक्ट रेशो है। वन बाई फोर टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर शामिल कर दिया है और अब हम इसके अंदर नमक शामिल करेंगे जो कि थ्री बाई फोर टी स्पून है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो चलिए व्यूअर्स, अब हम इसके अंदर शामिल कर देंगे खुश्क धनिया पाउडर जो कि रोस्टेड है। हाफ़ टी स्पून के करीब ये हमने शामिल कर दिया। वन बाई फोर टी स्पून ज़ीरा पाउडर, ये भी रोस्टेड है, इसके अंदर शामिल कर देते हैं। और साथ ही इसके अंदर शामिल कर देंगे गरम मसाला पाउडर वन बाई फोर टी स्पून। याद रहे व्यूअर्स, इन मसालों को आप ड्राई रोस्ट करके यूज़ करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। हाफ़ टी स्पून के करीब शामिल कर देंगे काले मिर्च का पाउडर, बहुत ही अच्छा टेक्सचर आने के लिए। हाफ़ टी स्पून इसमें टिक्का मसाला शामिल कर देंगे। अगर चिकन टिक्का मसाला आपके पास है तो शामिल कर दें, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये जो हमने मसाले शामिल किए हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टफुल बनेंगे टिक्का मसाला के बगैर भी। तो चलिए व्यूअर्स, एक अदद लीमू ले लिया है, इसके बीज निकाल लेंगे और इसको भी हम इसके अंदर छिड़क देते हैं। लीमू डालने का फ़ायदा ये होगा कि एक चटपटा सा टेस्ट आएगा और साथ ही साथ ये चिकन को गलाने में भी हमारी मदद करेगा।
तो लीजिए वीवर्स, लीमू भी हमने इसके अंदर निचोड़ दिया है। दो टेबल स्पून के करीब शामिल कर देंगे दही और इन सारी ही चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। मिक्सिंग करने के बाद दो चीज़ें हम इसके अंदर और शामिल करेंगे और इस तरह मज़ेदार सा मसाला हो जाएगा रेडी। मिक्सिंग अच्छे तरीके से करेंगे ताकि इसके अंदर जो दही है वो भी अच्छे तरीके से बीट हो जाए। तो यहाँ पे बस मसाला तो हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, बस एक चुटकी के करीब, बल्कि उससे भी थोड़ा सा कम हम ज़र्दा कलर इसके अंदर शामिल कर देंगे, यानी कि येलो फूड कलर, और साथ ही थोड़ा सा हम रेड फूड कलर भी शामिल करेंगे। इससे क्या होगा कि बिल्कुल बाज़ार जैसा कलर आ जाएगा चिकन के ऊपर। तो यहाँ पे दोनों ही फूड कलर मैंने शामिल कर दिए हैं, यानी कि येलो फूड कलर और रेड फूड कलर। और एक टेबल स्पून हम इसमें शामिल कर देंगे तेल का, यानी कि कुकिंग ऑयल का। तो व्यूअर्स, मसाला हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और मसाला अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद अब हमने चिकन का पीस पकड़ना है, उसके ऊपर अच्छे तरीके से मसाला लगा देंगे। हाथों की मदद से लगाएंगे तो अच्छे तरीके से मसाला सारे चिकन को लग जाएगा। अगर आपको किसी किस्म की इरिटेशन होती है तो आप ग्लव्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे मसाला लग चुका है, सारे कट्स हमने मसाले से भर दिए हैं। इसको कवर करके रख देते हैं फ्रिज के अंदर एक रात के लिए, ताकि सारे ही मसालों का फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। अगर टाइम कम है तो आप तीन से चार घंटे तो कम अज़ कम इसको ज़रूर ही रखिएगा। तो यहाँ पे बस एक रात गुजर चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारा मसाला अच्छे तरीके से चिकन के ऊपर आ चुका है। तो चलिए बस अब हम इसको एलुमिनियम फॉइल के अंदर लपेट देते हैं। अगर आपके पास ये एलुमिनियम फॉइल नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इसके बगैर भी इसको स्टीम दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है एलुमिनियम फॉइल और इसके अंदर इस पीस को रख देते हैं और इसकी पैकिंग कर देते हैं। तो व्यूअर्स चारों तरफ से इसको फोल्ड करते हुए बिल्कुल गिफ्ट पैक की तरह इसको पैक कर देते हैं और इस तरह ये पैकिंग मुकम्मल हो चुकी है। इसको अच्छे तरीके से लपेटने के बाद रख देते हैं और अब इसकी स्टीम की तैयारी करते हैं। स्टीम की तैयारी करने के लिए हमने एक बर्तन ले लिया है, कढ़ाई ले ली है। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जिसके अंदर स्टीमर इजीली आ सके। इसके अंदर बस हमने एक से डेढ़ मग के करीब ही पानी शामिल करना है, यानी कि एक से डेढ़ गिलास से ज़्यादा पानी शामिल नहीं करेंगे। एक मग मैंने शामिल कर दिया है और इसी तरह आधा मग और शामिल कर देते हैं। इसके ऊपर स्टीमर रख देते हैं और स्टीमर के ऊपर यही पैक किया हुआ पीस हम रख के इसको रखने जा रहे हैं चूल्हे के ऊपर। सबसे पहले हमने पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको स्टीम देनी है और उसके बाद फ्लेम को हमने कर देना है मीडियम टू लो और उसको फिर तकरीबन पैंतीस मिनट के लिए और पका लेना है। तो यहाँ पे जो कवर के अंदर सुराख है ना, इसको भी हमने फिल कर दिया है एलुमिनियम फॉइल के साथ ताकि स्टीम अच्छी सी बन सके और इसके अंदर ही रहे। तो चलिए भी चेक कर लेते हैं। तकरीबन पैंतीस मिनट गुजर चुके हैं, मीडियम टू लो फ्लेम पे हमने इसको कुक कर लिया है। इसके अंदर काफ़ी सारा पानी इकट्ठा हो जाएगा, इस पानी को हम निकाल लेंगे और इसके बाद इसको शिफ्ट कर देते हैं एक प्लेट के अंदर। और व्यूअर्स अब हम इसको खोल के भी देखेंगे कि इसके अंदर कैसी लुक लग रही है। खोलते हुए आपने एहतियात करनी है क्योंकि काफ़ी गर्म है और इसके अंदर जो थोड़ा सा पानी इकट्ठा हुआ था ना वो भी काफ़ी गर्म हो चुका हुआ है, इसलिए आपने बहुत ही एहतियात से इसको खोलना है। तो ये लीजिए बस बहुत ही मज़ेदार किस्म का steam roast हमने बहुत ही कम मेहनत के साथ रेडी कर लिया है।
इसको खाइए रोगनी नान के साथ या ब्रेड के साथ और खूब इंजॉय कीजिए। अब हम इसको चेक भी करते हैं ये कैसा लग रहा है। मसाला आप देख रहे हैं कितने अच्छे तरीके से इसके ऊपर रच बस चुका है और बोटी भी बिल्कुल अच्छे तरीके से टेंडर हो चुकी है। इसको हम डिश आउट करेंगे सैलड के साथ। कुछ खीरा, लेमन के पीसीस और टमाटर के पीसीस काट रखे हैं, इसके ऊपर इसको रखते हैं। और वीवर्स इसके ऊपर इतना अच्छा सा मसाला आ चुका है कि लेमन छिड़के और खा लीजिए बग़ैर रोटी के, बग़ैर नान के। बहुत ही टेस्टफुल मज़ेदार सा steam roast रेडी है। इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा कि जो आपने steam roast बनाया कैसा बना। इंशाल्लाह अगर आप इन सारे ही ट्रिक्स एंड टिप्स को फॉलो करेंगे तो जो आप steam roast बनाएंगे ना वो भी बहुत ही मज़ेदार बनेगा, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा। बोटी तोड़ के देखी है कितनी सॉफ्ट और कितनी मज़े की बनी है, बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाएगी। मसाला भी आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लगा हुआ है, कोई भी चाट मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। बस सैलड लीजिए, लेमन छिड़किए और इसको इंजॉय कीजिए। ये देखिए वर्स अंदर तक मैं आपको दिखा देती हूँ कि कोई भी ब्लड का क्लॉट आपको कोई भी ब्लड का कतरा इसके अंदर नज़र नहीं आ रहा। इतने अच्छे तरीके से इसको वॉश करेंगे तो ना ही स्मेल आएगी और ना ही कोई भी ब्लड इसके अंदर रहेगा, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा नागवार लगता है। तो आइए व्यूअर्स इसको टेस्ट भी कर लेते हैं। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टफुल बना है। तो जल्दी से जाइए, बनाइए और ख़ूब इंजॉय कीजिए। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।